चैलेंज करते हैं flying beast, तेरे को हम चैलेंज करते हैं, तू आ। <laughs> एक मिथ है big 4 की, यहाँ पे तुम्हें बहुत पैसा मिलता है। गर्लफ्रेंड नहीं है, नहीं है, क्योंकि अभी भाई साहब बनी नहीं कोई।
big 4।
डिलॉइट।
अगर आप सीए ना होते तो आप क्या कर रहे होते?
मैं क्रिकेट खेल रहा होता इंडिया के लिए। big 4 में थोड़ा नॉर्मल जॉब से बल्कि, अरे मुखी हाँ सीक्रेट एक बता सकता हूँ मैं, मतलब कि मतलब बहुत तो कोई पता भी है, लेकिन शायद बहुतों को नहीं भी पता।
Hey guys, welcome back to my channel. I am your friend Shubham and also a CA intermediate student. So first of all यार, thank you so much. आपने मेरे जो articleship vlogs थे उनको इतना ज़्यादा प्यार दिया। मतलब मैंने सोचा तो था कि ये वीडियोस अच्छा परफॉर्म करेंगी, बट इतना करेंगी ये मैंने कभी नहीं सोचा था। So thank you so much once again. And मैंने articleship vlogs की एक सेपरेट सीरीज़ बना दी है, उसकी बहुत सारी वीडियोस आने अभी बाकी है। एंड एक और हमारे चैनल की पॉपुलर सीरीज़ है जिसका नाम है fun conversation series, and this is the fifth episode. And जो आज के गेस्ट है वो भी एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है। एंड हमें पता है कि जो सीए है वो कितना टफ है करने में। It comes under top 10 toughest exams of India. So it is very very important to take proper guidance and mentorship to crack CA exams. तो आपकी ca journey को स्मूथ बनाने के लिए फिजिक्स वाला PW लेकर आ चुका है Sampurna batch 2.0 for CA Foundation students and Udesh regular batch for intermediate students. So Sampurn batch is available for 3699 rupees and अगर आप उदेश रेगुलर बैच लेते हो इंडिविजुअल का, मतलब ग्रुप 1 एंड ग्रुप 2 का इंडिविजुअली लेते हो, तो आपको पड़ेगा सिर्फ और सिर्फ 3999 रुपीज़ का। पर अगर आप बोथ ग्रुप्स का कॉम्बो लेते हो तो आपको पड़ेगा 7200 का। इंडिया के one of the finest teachers की टीम खास करके इन बैचेस के लिए बनाई गई है ताकि आपकी प्रिपरेशन में कोई भी कमी ना रहे। बैच में लाइव क्लासेस होंगी और रिकॉर्डिंग्स भी अवेलेबल होंगी एंड वो रिकॉर्डिंग्स आप 24/7 कभी भी आप उसको देख सकते हो। यहाँ पर आपको डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स भी प्रोवाइड की जाएंगी। आपको यहाँ पे लेक्चर के नोट्स के साथ साथ कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चन बैंक भी प्रोवाइड किया जाएगा एंड साथ ही साथ मॉक टेस्ट भी प्रोवाइड किया जाएगा ताकि आपका जो प्रिपरेशन लेवल है, जो कॉन्फिडेंस है वो बढ़ सके। इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें रहेंगी इन बैचेस में जो कि आपकी प्रिपरेशन को बना देगा सुपर ईजी। तो if you are someone who is looking for the coachings of CA exams, you can click on the link in the description to know more about the PW batches. And अगर आप किसी बैच में एनरोल करना चाहते हो तो मेरा कोड SG200 use ज़रूर करना, जिससे आपको मिलेगा 200 रुपीज़ का एडिशनल डिस्काउंट इंस्टेंटली। इस एपिसोड में जुड़ चुके हैं वो जो कि एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है, जो कि big 4 में जॉब कर रहे हैं, प्लस वो एक ब्लॉगर भी हैं जिनके यूट्यूब पर 30,000 प्लस सब्सक्राइबर्स हैं। सो एंड वो अपनी फिटनेस को लेकर बहुत सीरियस है। So please welcome to my video CA Amandeep Singh. So कैसे हो भैया, एंड मेरे चैनल पे आपको आकर कैसा लग रहा है, सबसे पहले ये बताओ।
Thank you so much Shubham मुझे इनवाइट करने के लिए, मुझे बहुत बढ़िया लग रहा है एंड मतलब मुझे अच्छा लगा तूने इनवाइट करा। वैसे मैं करना नहीं चाहता था क्योंकि मैं अपने आप को बहुत बड़ा नहीं मानता है, मुझे ऐसा नहीं लगता कि मैंने भाई कुछ उखाड़ लिया कि मैं ऐसे किसी की वीडियो में आके यहाँ पे ज्ञान दूं और कुछ बड़ी बात निकल जाए तो अजीब सा लगे। बट ठीक है, ये मेरा भाई है और इसने मेरे को जब एक बार वीडियो बनानी थी अपने CA Amandeep talks channel पे, अब तो वीडियोस नहीं डालता मैं उस पर सीए से रिलेटेड, अब व्लॉग्स ही बनाता हूँ, बट जब मुझे उस पर वीडियो डालनी थी तब भाई आया था स्पेशली अपने घर से उठ के मुझसे मिलने इतनी दूर, तो इसलिए भाई साहब I am very thankful कि तूने मुझे बुलाया और तेरी वीडियो को हम भाई साहब लंबा पहुंचाएंगे।
<laughs>
इंट्रोडक्शन तो वैसे शुभम तूने दे ही दिया, बट जैसे तूने स्टार्ट करा था कि चार्टेड अकाउंटेंट से, अमनदीप सिंह जो एक चार्टेड अकाउंटेंट है, मैं स्टार्ट करूंगा कि अमनदीप सिंह जो एक स्पोर्ट्समैन है, जो एक स्टेट प्लेयर रह चुका है, जिसका शौक स्पोर्ट्स में आगे जाने का था, जिसका शौक कुछ लाइफ में अलग करने का था, उस वजह से उसने यूट्यूब स्टार्ट करा एंड इन the and वो चार्टेड अकाउंटेंट भी है। तो बस मेरा ये छोटा सा है और लाइफ से रिलेटेड व्लॉग्स बनाता हूँ मैं, थोड़ा एंटरटेनमेंट रखता हूँ एंड अपने व्लॉग्स के थ्रू मैं यही दिखाना चाहता हूँ कि सीए होने के बाद भी, एक नॉर्मल जॉब होने के बाद भी हम अपना लाइफस्टाइल वैसा बना सकते हैं जैसा हम सोचते हैं या ड्रीम करते हैं कि वो एक बिजनेस क्लास बंदा है या जो पैसे वाला बंदा है वो वैसा लाइफस्टाइल जी रहा है, वैसा जी सकते हैं जी।
हाँ जी।
तो बस मेरी यही कोशिश रहती है एंड या इतना सही है भाई।
<laughs> मैं आपके व्लॉग्स ना डेली फॉलो करता हूँ, मतलब जब जब आप व्लॉग्स डालते हो ना मैं पूरे के पूरे देखता हूँ, और इतने इंटरेस्टिंग इतने एंटरटेनिंग होते हैं ना। मतलब एक डायलॉग तो मेरे को अभी भी याद है, वो माई जॉट्स वेरी नाइस। <laughs> ये मेरे को लग रहा है बन गया होगा अपने आप ही, है ना, मतलब ये कोई प्लान नहीं होगा, ये अपने आप ही।
वेरी नाइस। ये थोड़ा ये अपने आप ही बन गया, कहीं ना कहीं मैंने सुना होगा या बाई चांस मेरे मुंह से कभी निकला होगा, तो ये बैठ गया बस जबान पे। अब एक फ्लो बन जाता है, जैसे शुभम तेरा फ्लो बन रखा है, एक तरीका हो जाता है, तो वैसे ही मेरे में आ गया।
हाँ।
जैसे ही मैं कैमरा उठाता हूँ तो ये चीजें कुछ सेट ऑफ वर्ड्स हैं जो हमेशा निकलते ही है मेरे मुंह से।
मैं अभी अभी ना आपकी ये जस्ट इंटरव्यू से पहले मैं वो देख रहा था, आपने 2 इयर्स कंप्लीट हो गए थे ना, उसके बाद एक वीडियो डाली थी my first vlog, जो कि अपलोड नहीं हुआ है, तो वो अभी मैं देख रहा था, वो बहुत मजा आया था।
हाँ,
कह रहे थे आपकी लोग मुझे देख रहे हैं बट देखते रहो, हमें तो कॉन्फिडेंस आ गया है। <laughs>
मतलब वो पहली बार ही मैं शूट करने निकला था सोच के, मनाली में था कि मैं कि चलो आज ब्लॉग बनाते हैं, तो वो जबरदस्ती एक ब्लॉग बनाने में निकला था। तो शुरू में इतना ज्यादा मैं नर्वस था, इतना ज्यादा घबरा रहा था कि बाद में जाके वो नर्वसनेस पता नहीं उड़ एकदम से उसने रिवर्ट मारा और मुझे एकदम से कॉन्फिडेंस फील होने लग गया। तो इसलिए मैं फिर ना कुछ भी बोले जा रहा था, इसलिए वो वाली लाइन अपने आप आ गई थी।
अब ये बताओ कि आप big 4 में जॉब भी कर रहे हो एंड हम सबको पता है कि मतलब काम बहुत ज्यादा होता है, मतलब कि मैं व्लॉग्स भी देखता हूँ, आप बोलते हो कि मैंने सुबह 10 या 11 बजे लैपटॉप खोला और शाम को 9-10 बजे बंद किया, मतलब इतना हेक्टिक शेड्यूल होता है। प्लस आप यूट्यूब भी आप अपना कंसिस्टेंट हो, आपके व्लॉग्स 2-3 दिन में एक आ ही जाते हैं। प्लस आप ट्रैवलिंग भी बहुत करते हो, यहाँ से गुड़गांव जाना, फिर अपने घर नोएडा आना, फिर वहां से वहां जाना। प्लस आप जिम भी नहीं छोड़ते, जिम भी नहीं छोड़ते आप। एंड अकेले रहना, मैं सच बताऊं, एक बहुत बड़ा टास्क होता है, क्योंकि सब काम ना खुद ही मैनेज करना पड़ता है। तो आप सबसे पहले ये बताओ कि आप ये सब कुछ मैनेज कर कैसे लेते हो?
देखो जॉब तो अपने हाथ में नहीं है, जॉब का टाइम, जॉब का काम, वो जो है जितना टाइम उसको चाहिए वो तो हमें देना ही पड़ेगा, क्योंकि जी हमें कंपनी पैसा दे रही है उसका। लेकिन जो बाकी चीजें हैं वो मेरा शौक है, और शौक अपने आप ये चीजें करा देता है। अब मुझे पता है कि 2 दिन से वीडियो नहीं डली तो मैं पूरी रात जाके वीडियो एडिटिंग भी करूंगा, और वीडियो एडिटिंग करके मुझे मजा आता है, वो भी शौक है, तो इसलिए थकान नहीं महसूस होती। जिम मेरा रीज़न यही रहता है कि मुझे पता है मैं बहुत पतला हूँ, मैं बहुत पतला था शुरू में, तो मुझे पता है कि मैंने अपने शरीर को ठीक ठाक रखना है। अगर मैं जिम नहीं जाऊंगा, खाऊंगा पीऊंगा नहीं, तो मैं गंदा दिखूंगा, और मैं गंदा दिखूंगा तो मेरे को मतलब कपड़े पहनने में मजे नहीं आएंगे। एंड मुझे अच्छा दिखना बहुत पसंद है, मुझे फोटोज खिंचाना पसंद है, और अब तो यूट्यूब पे वीडियोस बना रहे हैं, तो इसलिए जिम तो मैं रेगुलर रखता ही हूँ। बस यही है, ये चीजें अपने शौक जो है, जब मेरे शौक मेरी हमेशा प्रायोरिटी रहती है, काम से ऊपर मेरा शौक मेरी प्रायोरिटी रहती है, तो इसलिए बस हो जाता है भाई मैनेज। ऐसा कुछ स्पेशल नहीं कर रहा मैं, बहुत नॉर्मल तरीके से कर रहा हूँ। हो सकता है वीडियोस में थोड़ा ज़्यादा दिखाता हूँ मैं या ज़्यादा दिखता है, बट हो सकता है एवरेज बंदे से हल्का फुल्का ज़्यादा कर रहा हूँ, बट नॉर्मल है भाई, कुछ ऐसा एक्स्ट्रा नहीं कर रहा।
ca student का एक ड्रीम होता है कि यार मेरे को सीए बनने के बाद यार एक big 4 में जॉब करनी है। तो जैसे आपको एक साल ऑलमोस्ट हो ही चुका है, मतलब हो ही चुका है, तो आप थोड़ा एक्सपीरियंस बताओ कि आपका ये पूरे एक साल की जर्नी कैसी थी big 4 में। मतलब कुछ मिथ्स बताओ कि कुछ मिथ्स होते हैं या फिर कोई रियलिटी जो आपको पता चली हो, हार्श रियलिटी।
मतलब ये हार्श रियलिटी मैं big 4 की नहीं कहूँगा, ये नॉर्मल जॉब्स में है। big 4 में थोड़ा नॉर्मल जॉब से बल्कि, अरे मुखी, big 4 में थोड़ा नॉर्मल जॉब से बेटर है बल्कि।
<laughs>
एंड जो बंदे सीधा ही big 4 ज्वाइन करते हैं तो उनको वही सबसे बुरा लगता है। तो और ये इस पे भी यार मतलब मिथ, ये मिथ है भी और नहीं भी कि भाई काम बहुत होता है।
अब ये मिथ है क्योंकि मेरे साथ ऐसा बहुत बार हुआ है कि मेरे पास काम नहीं है भाई, मैं मजे कर रहा हूँ, ठीक है।
हम्म।
एंड कभी ऐसा भी हुआ है कि बहुत ज्यादा काम है, प्रेशर फील हो रहा है, तो मिक्स्ड है, तुम इसको स्टीरियोटाइप नहीं कर सकते।
हम्म।
एंड हर बंदे का एक्सपीरियंस अलग है, हर बंदे की टीम अलग है, जिन बंदों के साथ तुम काम कर रहे हो उस पर डिपेंड करता है कि तुम्हारा मेंटल पीस या तुम्हारा प्रेशर कैसा रहेगा काम पे। तो पहली मिथ तो ये थी जी big 4 की काम से रिलेटेड। दूसरा एक मिथ है big 4 की, यहाँ पे तुम्हें बहुत पैसा मिलता है, मतलब अगर तुम्हारी यहाँ पे नौकरी लग गई तुम तो भाई साहब अमीर हो गए तुम, तो ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म।
जितना दूसरी जॉब्स में पैसा मिलता है, दूसरी जॉब्स में कहूँगा इंडस्ट्री वाली जॉब्स जो नॉर्मल कंपनीज होती है, उसमें जितना पैकेज मिलता है इसमें भी उतना ही मिलता है।
हम्म।
ये जरूर है कि यहाँ पे आपकी ग्रोथ थोड़ी तेजी से होती है, अदरवाइज ऐसा कुछ नहीं है कि आपको बहुत ही ज्यादा पैसे मिल रहे हैं। एंड एक और मिथ अगर हम ढूंढना चाहें जबरदस्ती की, तो वर्क लाइफ बैलेंस। अब वर्क लाइफ बैलेंस यहाँ पे होता, मैं कहूँगा यहाँ पे प्रमोट किया जाता है, प्रमोट किया जाता है, यहाँ पे बात करी जाती है।
होता है।
अगर आप अपना काम कर रहे हो, मान लो सुबह से लेकर शाम तक काम कर रहे हो, और अगर आप यहाँ पे कन्वे कर दो ना कि भाई मैं इतने घंटे काम कर रहा हूँ, मुझे जिम जाना है या मुझे छुट्टी लेनी है, I am not feeling comfortable, या जो भी, मतलब आपको अपने लिए टाइम चाहिए, तो यहाँ पर उस चीज़ की रिस्पेक्ट की जाती है।
हम्म। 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 हम्म।
अगर आपने किसी को, अपने सीनियर को या अपने मैनेजर को, किसी को भी ये कन्वे कर दिया, तो आपकी इस चीज़ की रिस्पेक्ट करी जाती है। तो ये चीज़ यहाँ पे अच्छी है। तो वर्क लाइफ बैलेंस कोई नहीं देता, वर्क लाइफ बैलेंस प्रमोट किया जाता है। तो ये मेंटेन करना वर्क लाइफ बैलेंस आपके हाथ में ही होता है, ये आपको देगा कोई नहीं।
लाइक मोस्ट ऑफ the जो ca students होते हैं उनके माइंड में सिर्फ ये होता है कि यार सीए बनने के बाद ना या तो मैं प्रैक्टिस ही करूंगा या तो मैं जॉब ही करूंगा, मतलब उसके बियॉन्ड तो वो कुछ सोच ही नहीं पाते। मैंने बहुत सारे ca students देखे हैं तो वो बोलते हैं कि हाँ भाई मैं तो जॉब करूंगा और गवर्नमेंट जॉब मिल गई तो बढ़िया है बढ़िया है। तो क्या ये मेंटेलिटी रखनी चाहिए क्या आपके हिसाब से?
अब चक्कर ये है कि हमें पता ही नहीं होता ना। अब हमें पता है कि सीए करने के बाद या तो एक प्रैक्टिस होती है जी दुकान खोलने वाली, या एक तुम जॉब कर लो।
हम्म। हम्म।
तो जब आपको पता ही इतना है तो फिर बंदा इतनी सी सोच के अंदर ही चीजें सोच पाता है।
हम्म। हम्म।
और इसके बियॉन्ड मतलब मैं भी अगर सोचना चाहूँ तो मुझे भी नहीं पता था।
सही।
एंड मतलब इसमें दो राय नहीं है कि बच्चे कंफ्यूज होते हैं और इनको इन दो चीज़ों के अलावा कुछ नहीं दिखता।
हम्म। हम्म।
और इसके अंदर घुसने के बाद भी बहुत लोगों को पता नहीं होता कि और कितनी सारी अपॉर्चुनिटीज हैं लाइफ।
हम्म। तो ये ये तब, हाँ ये जैसे, हाँ जी, जब मैंने सीए में एडमिशन लिया था तब भी मेरे को मालूम था कि मैं यूट्यूब में आ जाऊंगा।
तो सीए के बियॉन्ड बहुत।
तो उनको चीजें ना एक्सप्लोर करनी चाहिए कि कुछ अलग अलग चीजें भी ट्राई करती रहनी चाहिए, तभी मालूम चलता है कि दुनिया कितनी तेजी से आगे बढ़ रही है।
हाँ, मतलब अगर आप इस एंगल से पूछ रहे हो कि सीए ही सब कुछ है या मतलब इसके बियॉन्ड भी आप कुछ कर सकते, तो अगर आपका कोई पैशन है और आप उसमें बहुत अच्छे हो, आपको खुद पे भरोसा है, तो आपको जरूर परस्यू करना चाहिए वो, और उसका गुणा भाग आपको ही करना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे बहुत लोग या बहुत बच्चे पूछते हैं, आपसे भी पूछते होंगे, मुझसे भी पूछते हैं कि हमारे साथ ऐसा है, हमारी सिचुएशन ये है, तो हम क्या ऐसे कर लें। जैसे कि मैंने या आपने अगर उनको जवाब दे दिया तो वो चीज़ मान लेंगे, तो वो चीज़ गलत है।
हम्म।
कभी भी दूसरों को कहने मानना, जो खुद लगता है उस पर बिलीव करो और वो करना शुरू करो।
हम्म।
अगर आप करना शुरू करोगे ना उसको, तो आपको खुद ही पता लग जाएगा, खुद से ही जवाब मिल जाएगा कि हाँ ये आपके बस की है या नहीं है।
हम्म।
तो बस सिंपल यस या नो होना चाहिए और वो खुद के अंदर से आना चाहिए। दूसरों से पूछने जाओगे तो फिर हमेशा कंफ्यूज रहोगे। तो इसलिए लगता है कि हाँ कुछ और परस्यू कर सकते हैं, हम अच्छे हैं उसमें, और इससे हम कुछ ना कुछ तो बना, ट्राई नहीं करो, पूरा ढंग से परस्यू करो।
ट्राई करके देख लो एक बार। हाँ जी।
और अगर उसमें आगे निकल जाता तो बहुत ही बढ़िया है, लेकिन अगर उसमें फेल हो जाते हो तो रिग्रेट नहीं होना चाहिए कि काश उस टाइम हम फिर रिग्रेट नहीं होना चाहिए।
हम्म। और क्या। हम्म। हम्म।
अपने डिसीजन को ओन करो।
Great great. अच्छा भैया, आप ये बताओ कि फिटनेस जो है वो फिटनेस कितने इंपॉर्टेंट है लाइफ में?
मैं तो कह रहा हूँ सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है भाई, लाइफ ही तुम्हारी फिटनेस है।
हम्म।
क्योंकि क्या फायदा पैसा कमाने का, क्या फायदा सीए बनने का, जब तुम 30 साल में बुढ़े लग रहे हो और 35वें साल तक तुम्हें बीमारियां लग रही है, तुम लाइफ क्या एंजॉय कर पाओगे जो पैसा तुमने कमाया है। और अच्छा दिखना बंदा चाहता है।
हम्म।
फिटनेस दो तरीके की होती है, एक है जिम जिससे तुम भारी बॉडी तुम्हारी अच्छी होती है, एक है योगा मेडिटेशन टाइप जो तुम्हारी इनर को या इंटरनल बॉडी पार्ट्स को सही करती है, फिट करती है बेसिकली।
हम्म। हम्म।
तो एक स्टेज तक तो ये दोनों चीजें इंपॉर्टेंट है।
हम्म।
जब तुम यंग हो तुम्हें बाहर से दिखना भी अच्छा जरूरी है, अच्छा दिखना भी जरूरी है, तो इसलिए जिम उसके लिए इंपॉर्टेंट है।
हम्म। हम्म।
एंड अगर आपका शौक नहीं है भाई अच्छा नहीं दिखना अच्छा, अगर आपको ये भी शौक नहीं है कि हमें भाई लंबी जिंदगी नहीं जीनी, हमें मतलब बीमारियों से फ्री जिंदगी नहीं जीनी, सही बोल गया ना मैं, तो हाँ, तो फिर मत करो भाई।
हम्म। हम्म। सही बोला, सही बोला।
लेकिन जिसका शौक है भाई, जिसको खुद से प्यार है, तो वो तो करेगा।
हम्म। आपकी यूट्यूब के बारे में कुछ जानते हैं तो आप भैया आप ये बताओ कि आपने कैसे सोचा कि यार ब्लॉगिंग मैं स्टार्ट कर सकता हूँ या फिर ब्लॉगिंग मेरे को ट्राई करना चाहिए, आपने कुछ और क्यों नहीं सोचा?
कुछ और नहीं सोचा मैंने, बहुत कुछ था, बहुत कुछ इन the कि जब मैं एक टाइम पे परेशान था सीए बनने के बाद, बहुत परेशान था मैं एक टाइम पे कि मैं कहाँ नौकरी में घुस गया हूँ, मुझे तो कुछ और करना था ये वो।
हाँ जी। हम्म।
तब मैं बहुत सोचता था कि मुझे क्या करना चाहिए। एंड तब किसी फ्रेंड ने मेरे को ऐसे बोला कि तू ये क्यों नहीं करता, ब्लॉगिंग क्यों नहीं करता, हमें लगता है तू कर सकता है।
हम्म।
तब पहली बार घंटी बजी और वो मुझे थोड़ा पास्ट में ले गई 2016-17 के टाइम में, जब मैं ब्लॉग्स देखता होता था मुंबई कर निखिल के और flying beast, एक दो ऐसे ब्लॉगर से।
हम्म। हम्म।
तब मैंने अपना ये वाला जो चैनल अभी है ये ऑलरेडी बना रखा था, नाम इसका यही था, the alpha Singh ही नाम था, और ये तब मैंने ऑलरेडी बना रखा था। और पता नहीं मैंने क्यों बना लिया, मुझे लगा था कि मैं इनसे अच्छा कर सकता हूँ, शायद कभी फ्यूचर में जाके अगर ब्लॉग्स बनाऊंगा मैं तो चैनल बना लेते हैं।
हम्म।
तो वो चीज़ फिर वहां से कनेक्ट हुई और नौकरी मैंने छोड़ दी थी एक साल बाद सीए बनने के, तो बस और कोई ऑप्शन नहीं था, ये करना शुरू है। ये फिर ट्राई कर, वही जो मैं शुरू में बता रहा था, अभी इससे पहले बता रहा था कि अगर तुम्हें लगता है कि तुम कर सकते हो, फिर घुस जाओ उसके अंदर, तो फिर पूरा ढंग से घुसा मैं, तो बस यही था और तो कुछ नहीं है।
हम्म। हम्म।
और ऐसा भी नहीं है कि बहुत कुछ उखाड़ दिया जी, 2 साल हो गए हैं, ऐसा कुछ तो उखाड़ा नहीं है, बट भरोसा अभी भी है, भरोसा अभी भी है, तो इसलिए ये कंटिन्यू रख रहा हूँ मैं।
नहीं सर, आपने बहुत कुछ अचीव कर लिया है, जो बंदे अभी सपना देखते हैं ना, आपने वो अचीव कर चुके हो।
यूट्यूब की जर्नी स्टार्ट।
लाइक आप सीए भी बन चुके हो, बहुतों का सपना होता है। प्लस 30,000 सब्सक्राइबर सर, एक बार आप ना इमेजिन करो, आपके घर के बाद 30,000 लोग खड़े हैं, सोचो एक बार।
ये तो है, ये तो है, बहुत ज्यादा है ये, बट
बस डिफरेंस ये है कि बस वो लोग दिख नहीं रहे अभी आपको, बट हर घर में आपकी वीडियोस देखी जाती है।
ठीक नहीं, ये बात तो है, ये बात तो है, मतलब वो मेरा नजरिया थोड़ा अलग है एक्चुअल में, तो इसलिए मैं इससे थोड़ा ओवरवेलम नहीं होता।
हाँ जी। हम्म।
शुरू में बहुत होता था, 1000-2000 सब्सक्राइबर तो पहले और होता था, तब तो पागल हो जाता था मैं।
हम्म।
5-6 हजार, 8-8 हजार तक का भी सफर ऐसा ही था कि मैं बहुत ओवरवेलम्ड रहता था। लेकिन 8,000 के बाद का जो सफर है वो उसने मुझे सिखा दिया, जब मैं अटका रहा 8,000 पे बहुत टाइम तक, ऑलमोस्ट एक साल तक 8-9 हजार पे, तो उसने मुझे सिखा दिया था।
हम्म।
तो मैं वापस नीचे आ गया और मुझे पता लग गया ये नंबर्स तो कुछ भी नहीं है, तो अगर तुम्हें बड़ा है तो फिर थोड़ा और बड़ा सोचना पड़ेगा।
हम्म।
तो मतलब मेरा है अपने मेरे कुछ नंबर्स हैं कि जब तक मुझे ऐसा नहीं लगता कि मैं ये ना करूँ तब तक मुझे खुद से सेटिस्फैक्शन नहीं मिलेगी।
हम्म।
तो बस यही है।
हम्म।
ऑब्वियसली मैं थैंकफुल हूँ कि मेरे इतने सारे 30,000 भी सब्सक्राइबर्स हैं, मुझे देखते हैं लोग, पसंद करते हैं, एंड इसको मैं ऐसे नहीं समझ रहा कि हाँ है तो ठीक है, बट मैं ऑब्वियसली थैंकफुल हूँ, बट मैं इससे ओवरवेलम या एक्साइटेड नहीं होना चाहता, बट जिससे मेरा फोकस बने रहे कि अभी भाई कुछ है आगे।
हम्म।
एंड अगर आपने वो व्लॉगिंग करने का ट्राई नहीं किया होता तो शायद आज ये इंटरव्यू भी नहीं हो रहा होता। तो <laughs> भैया जब मैं आपसे मिला था, आपसे मैंने व्लॉगिंग की टिप्स मांगी थी कि कैसे व्लॉग किया जाए, तो आपने बताया था कि इसको बैक कैमरे से शूट किया कर।
हाँ, सही बात, बिल्कुल सही। हाँ,
तो आज तक मैं बैक कैमरे से शूट कर रहा हूँ जब से आपने बोला था।
अच्छा, कारगर,
हाँ, मैं सेल्फ क्या क्या क्या।
वो कारगर रही ना टिप।
हाँ बहुत बढ़िया, क्योंकि ना फ्रंट से मैं व्लॉग करता हूँ ना तो मैं ऐसे बार बार सेट करता रहता हूँ, बार बार ऐसे ऐसे करते हैं ना, ऐसे ऐसे करते रहता हूँ। हाँ।
वो भाई मैं भी अब जैसे अपनी शक्ल साइड में देख पा रहा हूँ जूम कॉल पे, तो मेरे को मेरा हाथ बार बार यूं जाता है, यू जाएगा यू जाएगा।
हम्म। हम्म।
अभी पगड़ी पे मैं अवॉइड कर रहा हूँ, पगड़ी सेट करता रहता हूँ, तो ये कॉन्शियस हो जाते हैं, बैक कैमरे से कॉन्शियस नहीं होते।
हम्म। <laughs> हाँ।
लेकिन एक चीज और प्रो टिप है भाई कि ऐसे ही दूसरों को देख के ब्लॉग मत स्टार्ट कर देना। बहुत सारी जनता ने करा और बाद में वो छोड़ देती है और डीमोटिवेट हो जाती है, क्योंकि तुम्हारी लाइफ देखने में किसी को इंटरेस्ट नहीं है।
हम्म।
क्यों होगा ये जरूर खुद ना कि क्यों होगा।
हम्म। सही बात है।
तो अगर इसका जवाब तुम्हारे पास है तब तो ठीक है, अगर नहीं है तो फिर मत करना।
हम्म। एक बात तो मैंने सीखी कि आप ना, आपके अंदर एक फाइटिंग स्पिरिट है, है ना सर? ऐसा माइंडसेट कैसे रखा जाए? लाइक आपके माइंड में क्या चीज आती है?
ये तो जी, ये तो मेरे इसका सारा क्रेडिट जाता है मेरी स्पोर्ट्स को। जो बंदा बचपन में स्पोर्ट्स खेला है ना, जो खिलाड़ी रहा है, वो हमेशा उसके अंदर फाइटिंग स्पिरिट रहेगी।
हम्म।
मैंने 2 फील्ड गेम्स खेली है और बहुत अच्छे लेवल पे खेली है, क्रिकेट एंड हॉकी। तो वहाँ पे तुम फाइट ही करते हो जीतने के लिए।
हम्म।
हॉकी और एग्रेशन होता है उसमें, क्रिकेट में भी होता है। तो वो चीज़ वहाँ से आई है, वहाँ से डेवलप हुई है। एंड ये चीज़ सीए से भी डेवलप हुई है। सीए तुम्हें टफ बनाती है, पेशेंस तुम्हारी टेस्ट होती है, है ना।
हम्म।
तुम स्ट्रांग कितने हो ये सब टेस्ट हो जाता है भाई। तुम्हारा माइंडसेट कितना स्ट्रांग है, तुम एस्केप रूट ढूंढ रहे हो क्या कोई, या नहीं रूट ढूंढ, मतलब तुम कोई एस्केप रूट ढूंढ रहे हो या नहीं ढूंढ रहे, उस टाइम पे सब पता लग जाता है।
हम्म। हम्म।
तुम जो खुद को समझते हो वो तुम हो या नहीं। तो सीए ने भी स्ट्रांग बनाया। सीए में जो फेल हुए था मैं, जो तुमने बात करी कि आर्टिकलशिप के टाइम में जब मैं एक सेकंड ग्रुप नहीं निकल रहा था मेरा इंटर का, तो मैंने कहा था अब तो निकालूंगा ही। तो वो fighting spirit sports and CA के फेलियर, सीए के फेलियर्स के लाइफ के कोई भी फेलियर हो सकता है, तुम उसको मोटिवेशन बना के यूज कर सकते हो, बेसिकली चैनलाइज कर सकते हो।
हम्म।
तो वो वहां से आती है। और फाइटिंग स्पिरिट पैदा नहीं कर सकते तुम, ये मुझे लगता है नेचुरल है। बंदा अपनी जिंदगी के हालातों से, जिंदगी के लेसन से, फेलियर से, या आगे वो जो पाना चाहता है उसकी मोटिवेशन से डेवलप करता है।
हम्म। हम्म। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है भैया कि आपका विजन क्या है? मतलब आप अपने आप को 5 या 10 साल के बाद कहाँ देखते हो? मतलब मोटा मोटा कि ये यार कि मैं ऐसा कर रहा हूँ या फिर मुझे ऐसा ऐसा करना है कुछ।
मतलब ऐसा एकदम एग्जैक्ट क्या देखता हूँ वो तो मुझे भी नहीं पता, एंड वो मैं शेयर भी नहीं करूंगा, बट ऑब्वियसली मैं चाहता हूँ कि यार मेरे को जाने, ज्यादा से ज्यादा लोग जाने उस टाइम पे, बेसिकली नाम हो, फेमस हो मैं। एंड
हम्म।
alpha Singh जो मेरा यूट्यूब चैनल है, अल्फा सिंह, मैं नहीं, alpha Singh YouTube channel है, अल्फा सिंह को एक ब्रांड बनाना है, तो ये विजन है अभी तो यही है, बाकी आगे पता नहीं चेंज होती रहती है।
को ब्रांड बनाना है। हम्म। हम्म। हम्म।
और हाँ, नौकरी में नहीं मिलूंगा आगे 10-15 साल बाद नहीं मिलूंगा मैं।
हाँ वो। अच्छा। हम्म। टाइम के साथ ना, टाइम के साथ साथ हमारे सपने भी चेंज होते रहते हैं, तो हमारे विजन भी चेंज होते रहते हैं। तो सर एक और चीज।
ओके, लेकिन सपनों को एक और चीज है कि सपने जरूर चेंज होते हैं, बट जैसे हमारा शरीर चेंज होते रहते हैं, जन्म नए शरीर लेते हैं, आत्मा सेम रहती है ना, ऐसी सपने जरूर चेंज होते हैं, बट एक सपना जरूर ऐसा होता है जो आत्मा होती है कि तुम असली में उस सपने से चाहते हो, तो वो हमेशा सेम रहता है।
हाँ जी। हम्म।
तो ये मैंने यही यूट्यूब पे रियलाइज करा था, तो इसलिए थोड़ा थोड़ा सा ज्ञान छोपा हुआ।
हाँ ये तो है, ये तो है। <laughs> ओ my जॉट्स। तो सर <laughs> तो सर एक क्वेश्चन है जो कि मेरा सवाल नहीं है, मैंने इंस्टाग्राम पे वो डाला था, एक स्टोरी डाली थी, तो वहां से आया था कि सर आप तो इतने हैंडसम हो, आपकी गर्लफ्रेंड है या नहीं है, बट और अगर नहीं है तो क्यों नहीं है, ये जवाब दे दो सर उसको।
अच्छा, इतना हैंडसम हूँ उसके लिए तो पहले thank you जी <laughs> कि तू ऐसा लगता है।
<laughs>
एंड गर्लफ्रेंड नहीं है क्योंकि अभी भाई साहब बनी नहीं कोई, क्योंकि यार फिर बड़ी सारी चीजें और आ जाती है ना। अभी तुम खुद ही बता रहे हो वीडियो में कि यार तुम जिम कर रहे हो, कभी ट्रैवल कर रहे हो, कभी ऑफिस, ये वो तो टाइम मांगती है ना भाई, लड़की टाइम मांगती है, टाइम अभी दे नहीं सकते।
हम्म। हाँ ये तो है, मतलब नहीं है।
घर वाले भी कहते हैं शादी कर लो, बट हम उनको भी मना करते हैं क्योंकि पता है भाई टाइम देना पड़ेगा। तो बस यही सवाल था, लेकिन वो वाली बात मुझे बड़ी अच्छी लगी, आप हैंडसम हो, so thank you. <laughs>
Sir आप सच में हो यार, आपकी जो वीडियो थी ना टर्बन बांधने वाली, अरे वाह क्या मजा आ गया देखकर, बढ़िया।
Thank you, thank you.
And sir एक मेरे सीरीज का सबसे पॉपुलर सवाल कि ऐसा कोई सीक्रेट जो कि आप इस एपिसोड में रिवील कर रहे हो, जो कि आप किसी के साथ आपने शेयर नहीं किया, कोई भी सीक्रेट हो सकता है जो आप यहाँ बताना चाहते हो, तो
तो यार ऐसा कौन सा सीक्रेट है?
कोई भी जो आप छुपाते हो थोड़ा सा, जो कि आप चाहते नहीं हो कि मैं रिवील करूँ अपनी वीडियोस में, तो थोड़ा सा यहाँ रिफ्लेक्ट कर दो तो।
वैसे तो मैं सभी दिखाता हूँ, लेकिन ऐसा कोई सीक्रेट, हाँ सीक्रेट एक बता सकता हूँ मैं, मतलब कि मतलब बहुत तो कोई पता भी है, लेकिन शायद बहुतों को नहीं भी पता कि आप जो मेरी व्लॉग देख रहे होते हो तो वो काफी पुराना होता है, मतलब करीब करीब वो 1-1.5 महीने पुराना भी होता है।
हाँ,
तो ये
ये तो मैंने देखा है, ये मैंने ऑब्जर्व किया है।
मतलब जो रेगुलर देखता है उसको पता ही है, लेकिन जो बीच में से आते हैं ना देखने उनको नहीं पता होता।
हाँ।
तो ये चीज मेरे लिए दिक्कत तब बन जाती है जब सीजन चेंज हो रहा होता है। अब जब सर्दियों से गर्मी आई तो गर्मी आ गई है, लेकिन मैं सर्दियों के कपड़े पहन के <laughs> वीडियो डाल रहा हूँ, तो थोड़ा अजीब लगता है। अब इजी होता है पकड़ना, बट अभी इजी नहीं है।
बट कुछ कुछ जो वीडियोस होती है ना, जैसे सीए कॉन्वोकेशन वाली, तो वो आप 2-2 महीने में डाल देते हो।
ये सी वो लाइव, वो लाइव, वो कुछ, वो तो वीडियो की डिमांड ही ऐसी है, अगर मैं बाद में डालूंगा तो फायदा क्या है।
हाँ।
साथ साथ।
बढ़िया। तो सर यहाँ जाके हमारे क्वेश्चंस होते हैं खत्म, बट एक सेगमेंट रहता है, एक क्या एक दो रहते हैं।
हाँ।
तो एक सेगमेंट है सर रैपिड फायर राउंड। तो are you ready sir?
Yes bro, I am ready. बंदूक तान के।
चलो सर आपको बिल्कुल टाइम नहीं लेना है, आपको फटाफट आपको देने हैं आंसर, ठीक है सर?
ठीक है, ठीक है भाई।
अरे अरे Tripod, okay. तो सर स्टार्ट, हाँ जी, तो सर स्टार्ट करते हैं।
रैपिड फायर कोरिया चलाई।
आपकी अब तक की सबसे एक्सपेंसिव परचेज कौन सी है?
मेरे ही लैपटॉप, अरे आईफोन, आईफोन सबसे महंगी।
IPhone, car?
गाड़ी भी तो है। <laughs> गाड़ी भी तो है, कार, कार कार सबसे महंगी है जी।
<laughs> पर वो चीज जो आपने मतलब कि पूरा इकट्ठा दिया हो पैसा, लाइक ये तो आप शायद
हाँ ये तो लोन लेके दे रहे हैं ना। हाँ तो इकट्ठा है तो मैंने आईफोन का दिया है भाई, आईफोन और ये अपने मैकबुक का।
हाँ ये तो। एंड सर नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोई ऐसा कोई ड्रीम आपका जो आप चाहते हो कि यार ये करना है लाइफ में एक बार, एक बार तो ये करना है।
ऐसे बहुत है यार, अभी तो मतलब कुछ पूरे ही नहीं हुए हैं। ड्रीम्स की बात करें तो अगर एक कुछ बात करी जाए तो फेमस होना है। <laughs> यही ड्रीम है।
<laughs> फेमस कर दो सर, प्लीज जनता इनको फेमस कर दो फटाफट।
और कोई क्या फेमस मतलब
<laughs>
ये एक अजीब सा थोड़ा वो क्या कहते हैं इसको यार, एक वर्ड यूज करते हैं, चस्का, चस्का तो है, वोना भी लगाऊंगा इससे मैं, लेकिन पता नहीं है मेरे को क्योंकि अब चलो डिटेल में नहीं आएंगे।
चस्का। अच्छा।
हाँ मुझे फेमस होने का शौक है, तो एक ड्रीम है कि हाँ भाई मुझे लोग पहचाने, alpha singh को पहचाने, अमनदीप सिंह, alpha singh जो मैं यूट्यूब चैनल उसको पहचाने।
ठीक है सर। आपका फेवरेट यूट्यूब चैनल जो आप डेली मतलब रोजमर्रा की जिंदगी में देखते हो कोई?
आज के टाइम में रहेगा वो मैं देखता हूँ जो शार्क टैंक देखता हूँ मैं, तो सोनी लेवल <laughs> जो भी सोनी, वो शार्क टैंक के एपिसोड और ध्रुव राठी के मैं देखता रहता हूँ इन्फॉर्म, तो ये है फेवरेट।
अच्छा। <laughs> हाँ।
बट इस, हाँ तो ये सबसे फेवरेट क्या लो, क्योंकि सबसे ज्यादा यही देखता हूँ मैं आजकल। अदरवाइज तो वैसे व्लॉगिंग उसमें जाओगे तो मेरे को वो पसंद है, flying beast पसंद है मुझे।
मेरे को लगा मेरा नाम नहीं, चलो कोई बात नहीं। Next question.
ये कंटेंट तो व्लॉग बना देगा वो बनाता हूँ, सीए कंटेंट वाला नहीं देखता ना मैं क्या करूंगा इंटर की डिटेल बन गया ना भाई सीए।
नेक्स्ट। अच्छा हाँ, ये बात तो है।
<laughs>
तो अगर आप सीए ना होते तो आप क्या कर रहे होते?
मैं क्रिकेट खेल रहा होता इंडिया के लिए।
अरे वाह, क्या बात है।
यस यस,
तो कौन सी टीम में जाना आप पसंद करते वैसे, जनरली पूछा जाओ तो, मतलब आईपीएल की टीम में अगर हम बात करें, अगर आपको मौका मिले।
आईपीएल में मैं खेलूंगा मुंबई इंडियंस से या
आरसीबी जाओ, आरसीबी। सर मैं कह रहा हूँ आप एक बार आरसीबी जाओ, आप ट्रॉफी दिला दोगे, सच बता रहा हूँ।
नहीं आरसीबी।
<laughs>
हाँ दिला, आजकल जैसी भी परफॉर्मेंस चल रही है मैं दिला सकता हूँ। मुझे खुद नहीं यकीन आ रहा कि मैं ऐसा कैसे खेल रहा हूँ कि मैं, मुझे इसलिए कर करा जिता देंगे। चलो तुम मेरी वो लगाओ, अप्रोच लगाओ जरा आरसीबी में।
ठीक है सर। कोई आपकी सेलिब्रिटी क्रश?
अरे बहुत है,
अरे अरे,
एक एक, एक हो तो मैं बताऊं,
कोई नहीं सर, पांच बता दो, पांच हो तो।
पांच बता दें। नेहा शर्मा, सोनम बाजवा, अ, कौन है वो, क्या नाम है उसका,
हम्म। हम्म। अरे वो, हाँ वही वही।
नाम ही नहीं। हाँ वही वही, मतलब चलो दो ले लो ना, दो भी बहुत है वैसे, बहुत है, एकदम टॉप का कोई नहीं है, एकदम टॉप का कोई नहीं है, बड़ा सीधी सी बात है, जो जितने तुम नाम ले दो वो सब होंगे मेरे क्रश।
चलो ठीक है। चलो। हम्म। चलो। <laughs> चलो, अगर आप पास में जाके कोई डिसीजन चेंज करना चाहो तो वो कौन सा होगा?
हाँ
कि यार मेरे को ये करना चाहिए था, वो मैंने गलत कर दिया था, ऐसा कुछ।
हाँ देखो वैसे तो अगर मैंने अभी ये बोल दिया ये जवाब तो फिर ये मेरी बात ही कॉन्ट्रडिक्ट, देखो ये साला खुद बोल रहा था कि तुम्हें रिग्रेट नहीं होना चाहिए डिसीजन का, तुमने ये क्वेश्चन पूछ लिया, तो इसलिए मैंने डिस्क्लेमर दे दिया।
<laughs>
बट अगर एक करना चाहूँ मैं फिर भी तो मैं ये वाला करूंगा, जिस पॉइंट ऑफ टाइम पे मैंने ये डिसाइड करा था कि मेरे को अब क्रिकेट खेलनी छोड़ देनी चाहिए, तो वो वाला मैं डिसीजन चेंज करता, वो डेफिनेटली चेंज करता मैं।
हम्म।
बस एक ही है और कोई ऐसा है ही नहीं मेरी लाइफ में कि मैं जिसको चेंज करना, तो बस एक ही है जिसको मैं चेंज करने का मौका दे भगवान तो कर देंगे बस।
हम्म। अच्छा, कौन सा सब्जेक्ट आपको सबसे बेकार लगता था सीए में?
अरे मेरे को कॉस्टिंग बड़ा खतरनाक, बहुत ही,
हाँ, कॉस्टिंग आपने बताया था वीडियो में।
मेरे हाथ खड़े हो गए थे भाई साहब कॉस्टिंग को लेके।
Your inspiration, जिसको देख के आप इंस्पायर होते हो?
जितने भी स्पोर्ट्स के खिलाड़ी है खासकर, उनसे मैं बहुत इंस्पायर होता हूँ।
हम्म।
विराट कोहली से होता हूँ मैं बहुत इंस्पायर, नीरज चोपड़ा से होता हूँ मैं, उसके अलावा शाहरुख खान से होता हूँ अगर बॉलीवुड में बात करी जाए, मिल्खा सिंह से होता हूँ। तो इस टाइप के लोग मुझे ज़्यादा पसंद है।
हम्म। हॉकी या क्रिकेट, इन दोनों में से कोई चूज करना हो तो?
Cricket, cricket first love.
कोई फेवरेट मूवी आपकी जिसको आप 1000 बार देख सकते हो?
मेरी भाग मिल्खा भाग।
भाग मिल्खा भाग, हाँ वो तो मेरी फेवरेट है। आपकी 12th की परसेंटेज?
12th की परसेंट मेरी 74.5 कुछ आई थी।
ठीक है, ठीक है, ओके। नेक्स्ट सेगमेंट स्टार्ट करते हैं जिसका नाम है व्हाट्स ऑन your phone. इसमें क्या होगा सर, मैं कुछ क्वेश्चंस पूछूंगा, आपको बस बताना है कि आपके फोन में क्या क्या है, वो सब हम आप यहाँ पे बताएंगे। ठीक है सर, तो स्टार्ट करते हैं। हाँ जी।
क्लियर कर दूंगा।
नहीं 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 सर सर सर, ये बात नहीं है सर, ये गलत बात है, ये गलत बात। सर फोन छोड़ दो, फोन छोड़ दो।
हाँ दिया भाई, छोड़ दिया।
हाँ तो सर आपका होम स्क्रीन पे वॉलपेपर कौन सा है?
कोई भी नहीं है यार ऐसे। देखो लद्दाख, मुझे लद्दाख जैसी फीलिंग आती है, वो है ये देखो
Default. ओके, nice
पहाड़, डार्क मोड कर रखा है, देख नहीं रहा। हाँ पहाड़ बहुत पसंद है।
nice.
हाँ
नेक्स्ट है आपका लास्ट गूगल सर्च कौन सा था अभी, मतलब रिसेंटली?
और सर्च देख लेते हैं भाई, ये भी देख लेते हैं। Last Google search, Kia service centre जी।
तो डिलीट नहीं करनी।
आज मैं गाड़ी की सर्विस कराने गया था, तो Kia service centre near me, वो भाई जी।
ओ ठीक है सर। आपकी third recent photo from your gallery जो भी है सर वही दिखानी पड़ेगी।
इसलिए तो हमारा फोन में ही है क्या?
हाँ जी सर, तभी तो सेगमेंट है what's on your phone.
Photo तो नहीं है मेरी, फोटो है सिर्फ वीडियो बना बहुत मैं एल्बम।
Sir photos दिखाओ, फोटोज, वीडियोज रहने दो।
हाँ तो ये देख लो भाई।
सर डिलीट मत करो।
नहीं डिलीट कुछ है ही नहीं, सारी मेरी है।
ओ अच्छा, ये सेल्फी है, सेल्फी है।
तो इसमें से देख लो, सारी देख लो तुम मेरा।
Okay sir,
selfie तो तीसरी भी वैसे वो वीडियो आ गई पता नहीं, लेकिन मेरी सेल्फी है वो।
कोई नहीं सर, ठीक है सर।
हाँ जी,
आपका मोस्ट यूज्ड ऐप कौन सा है आपके फोन में?
इंस्टाग्राम ही है मोस्ट यूज तो, इंस्टाग्राम बहुत चलाता हूँ।
इंस्टाग्राम। यूट्यूब कम देखते होंगे सर आप फिर, इंस्टाग्राम से।
हाँ इंस्टाग्राम पे तो धड़ाधड़ चलती रहती है ना भाई, मैसेज आते हैं, स्टोरी डाल रहे होते हैं।
हम्म।
सेकंड है यूट्यूब, यूट्यूब म्यूजिक वगैरह सब बाद में आता
कोई आपका फेवरेट सॉन्ग जो कि आप करंटली लूप में सुन रहे हो बार बार?
है। अभी करंट फेवरेट अभी तो वैसे कोई नहीं सुन रहा, बट वो वाला सुन रहा हूँ मैं यार अभी। कौन सा आया था वो नया गाना?
तेरे वास्ते वो ऑब्सेस्ड।
नहीं ऑब्सेस्ड भी, और वो गड्डियां ऊंचियां रखियां, नारा बोल पीछे पर तू, मतलब ये मैंने अभी रिसेंटली सुना, तो ऐसा नहीं है मैं इसको लूप पे सुन रहा हूँ, बट एक टाइम पे सुन रहा था, आखिरी मुझे ये था।
हाँ हाँ।
वैसे मेरे लूप पे हमेशा जो गाने रहते हैं वो सिद्धू मूसे वाला ज्यादातर रहते हैं, दिलजीत के रहते हैं, तो इसलिए तो ऑल टाइम सिद्धू मूसे वाला, दिल दा नी माड़ा,
Legends never die.
Legends never die. जी।
Sir आपकी फेवरेट फोटो जो आपको सबसे ज्यादा पसंद हो आपके फोन में जो हो, मतलब अपनी अपनी।
अपनी वो इंस्टाग्राम पे मैंने डाल रखी होगी, मुझे देखनी पड़ेगी। ज्यादा नीचे जाऊंगा नहीं, वैसे बहुत सारी है मेरी फेवरेट, बट इस पे ज्यादा लाइक आए हैं मेरे, तो इसलिए मेरे को ये वाली मेरी फेवरेट है जी, बहुत लाइक आए हैं।
हम्म हम्म। ये वाली तो मेरे को भी पसंद आई है, ये बढ़िया चीज है।
मैं लुक प्यारी लग रही है मेरी, नाइस, मतलब जैसे मैं सोच के गया था वैसे ही लग रहा हूँ।
सर ये वाला सेगमेंट भी खत्म हो गया। अब सर छोटा सा सेगमेंट आता है, छोटा सा, उसमें क्या होगा, मैं एक वर्ड का नाम बोलूंगा, आपको ये वर्ड सुन के जो कुछ भी याद आ रहा है ना सर, आपको वो बोलना है, मतलब आपको टाइम नहीं लगाना सोचने में, जो सबसे पहले आपके माइंड में स्ट्राइक किया वही आपको बोलना है।
अच्छा,
ठीक है सर, स्टार्ट करें?
मजा आया। हाँ करते भाई।
तो सीए,
हैं क्या बोलो?
अरे अरे CA
अच्छा सीए, लंबी लंबी जर्नी है एक बस, long journey.
YouTuber,
YouTuber the alpha Singh,
success,
the alpha Singh,
ये <laughs> cricket,
flying beast, क्योंकि मुझे flying beast के साथ एक और मैच खेलना है।
ओ तो flying beast को टैग करूंगा मैं इस वीडियो में भी। ओके
अरे भाई देख ले, देख ले, चैलेंज करते हैं flying beast तेरे को हम चैलेंज करते हैं, तू आ सामने आ।
सर बोली दो आज, आज हो जाए सर, आज हो जाए
मैं कह रहा हूँ, कर रहा हूँ, जब मर्जी आ जाए दिखाते हैं हम।
sir. Money,
बहुत सारा, बहुत सारा।
car,
Lamborghini,
big four,
Deloitte,
Alpha Singh,
number 1 blogger of India. <laughs> ज्यादा ही होगी।
एक दिन होगा, एक दिन होगा, नहीं नहीं होगा, होगा सर, होगा, बिल्कुल होगा।
हाँ करके छोड़ेंगे, जब बुढ़े हो जाए करके छोड़ेंगे।
तो that's it for today's video and I hope आप सबको ये पूरी वीडियो पसंद आई होगी। एंड नेक्स्ट गेस्ट आप किसको देखना चाहते हो कमेंट में जरूर बताना। मिलते हैं अगली वीडियो में, Bye bye,
So thank you for watching this video. I hope आपको पसंद आई होगी।
My name, check no restraints, I'ma pain.
अगर पसंद आई है तो लाइक शेयर subscribe सब ठोक देना and alpha Singh को उसके मुकाम तक पहुंचाओ, subscribe कर दो चैनल को।
I ingest, I retain, I obsess and I change, possessed by the thought one day from society's clout and fame, a love to hate,
मिलते हैं अगली वीडियो में। सत श्री अकाल, signing off
signing off,
to make a name, all our
the Alpha.
the Alpha Singh.
insecurities are on This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living.